गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज की कक्षा में आप सभी को स्वागत हैं। हम सभी मिशन शिक्षन समवात की पढ़ाई से प्रतियोगिता तक के इस प्रयास में आज शीट नंबर 24 पर पहुँच चुके हैं। तो आज इंग्लिश क्रेमर की कक्षा में मिशन शिक्षन समवात की ओर से मैं शालीनी कुश्वाहा आप सभी के लिए टॉपिक सेंटेंस के साथ उपस्तित हूँ। जिस प्रकार किसी भी कारी को करने की पूरु तयारी की जाती है। उसी प्रकार हमने वो पूरु तयारी पहले ही कर लिया। अपनी अब तक की शीट नंबर 21-23 तक में जो तयारी की हैं वह आज हमारे बहुत काम आने वाला है। जैसे हमने parts of sentence को detail से पढ़ा, चलिए थोड़ा दोहरा भी लेते हैं, हमने पढ़े noun, pronoun, verb, adjective, adverb, preposition, conjunction और interjection, इन सभी को मिला करी sentence बनते हैं, तो आईए अब sentence को देखते हैं, जानते हैं और समझते हैं तो सबसे पहले sentence, इसकी परिभाशा को जान लेते हैं, a sentence is a group of words which gives a complete meaning, sentence means बाक्य, सबसे पहले हम इसकी हिंदी जान लें, sentence का मतलब होता है बाक्य, तो शब्दों का एक ऐसा समुख, जिससे पूर्ण भाव्यक्त हो बाक्य कहलाता है आप पहले English देख लेजिए, उसके बाद हिंदी देखते हैं a sentence is a group of words which gives a complete meaning, शब्दों का एक ऐसा समुख, जिससे पूर्ण भाव्यक्त हो बाक्य कहलाता है आगे देखते हैं इसकी शुरवात एक कैपिटल लेटर से होती है और अन्त कैसे होता है? एक डॉट जिसको हम कहते हैं वह एक statement हो सकता है, simple सा किसी के द्वारा पुछा गया प्रश्न या हमारे द्वारा किसी से पुछा गया प्रश्न exclamation, exclamation अभी आपने पढ़ा ही है कि हम किसी चीज़ पर को देख कर बहुत जा तो आश्यरी चेकित हो जाते हैं, बहुत खुश हो जाते हैं तो वह exclamation भी हो सकता है या फिर command means order हो सकता है किसी तरह का request हो सकता है तो sentence कही तरह के हो सकते हैं अब हम next चलते हैं structure of sentence, sentence का structure कैसे जानेंगे इसके विशे में? structure of sentence first पहले बात तो हमें ये जान लेना है कि sentence को two parts में divide किया गया है तो आएए पहले उसको देख लेते हैं कैसे two parts में divide किया गया है इसे जाने के लिए ये देखे एक चितर दिया हुआ है हम इसी को समझते हैं इसमें एक sentence है John is going to school ये पूरा एक sentence है जिसमें सिफ हम जो ये जान है subject है उसको हम एक part में और जो पूरा उसके अलावा जितना भी part है उस पूरे पार्ट को हम प्रेडिकेट कहते हैं तो आप आप देख रहे होंगे कि subject, john और प्रेडिकेट पूरा sentence इस प्रकार से हमने देखा कि structure of sentence दो तरह के होते हैं subject और प्रेडिकेट तो चलिए अब हम इसकी definition में देख लेते हैं subject the doer, doer means काम करने वाला, of the action, action means जो कारी होता है तो कारी करने वाला इंसान subject is either a noun, subject या तो noun होगा और pronoun that occurs at the beginning of a sentence यहाँ पर आलिक लिजेगा, that occurs at the beginning of a sentence तो एक बार फिर से देखते हैं subject, the doer of the action, subject is either a noun और pronoun that occurs at the beginning of a sentence अब इसी प्रकार से हम प्रेडिकेट को ले लेंगे, प्रेडिकेट की definition देखते हैं प्रेडिकेट, the remaining part of the sentence, sentence का और जो बचा हुआ पूरा part it begins with the verb और या वर्ब के साथ शुरू होता है जैसे example देख लीजे, Mr. Gupta teaches English, अब इसमें से subject अलग कर लेते हैं Mr. Gupta, यह आपका हो गया subject और प्रेडिकेट, टीचिस English, अब यह देखे, यह वर्ब के साथ शुरू हुआ, तो यह आपका हो गया प्रेडिकेट, आए देखते हैं, kinds of sentences, sentences के भी kinds होते हैं अभी तक हमने parts of speech बढ़ी है, sentences के kinds नहीं पढ़े First है assertive, declarative, या फिर declarative, विधी सुचा, simple सा हमने कोई वाक्य बोला वो assertive sentence हो गया Second है interrogative, प्रश्न वाचत, जह हम किसी से प्रश्न पूछते हैं तो वो interrogative हो जाता है, imperative आग्यार्थक आग्यार्थक इसमें आग्या भी आ जाता है, request भी आ जाता है, surprises भी आ जाते हैं तो ये सारे imperative sentences होते हैं और exclamatory जिसमें हम किसी को कुछ देख कि हम बहुत खुश हो जाते हैं, बहुत दुखी हो जाते हैं, बहुत आश्यरी चकित हो जाते हैं तो वो हमारा exclamatory sentence हुआ, और अभी हमने सिर्फ इनके नाम के विश्य में जाना है, केवल और केवल हम नाम के विश्य में जान पाए हैं, इस sheet में, आगे की sheet में हम इन सभी को डिटेल से पढ़ेंगे भी, तो आईए अब देखते हैं, इसकी exercise, जो अब तक आपने किया, उस पर ही based exercise है हमारी है, question number one, the doer of the action is called, the doer of the action is called, noun, pronoun, वो A and B, तो A और B दोनों होगा, क्योंकि बताएगे ने, subject या तो noun होता है या pronoun, तो आपका यहाँ पर answer होगा, C, A and B, question number two पर चलते हैं, predicate begins with, predicate किसे शुरू होता है, noun तो नहीं, pronoun भी नहीं, verb, यहाँ कभी answer आपका, C होगा, verb, next, question number three, a subject, a subject comes in the beginning of the sentence, in the middle of the sentence, at the end of the sentence, none of these, तो subject तो सबसे पहले याता है, तो यहाँ पर हमारा A answer होगा, इसके बाद हम next आगे बढ़ते हैं, question number four पर, A sentence begins with, a capital letter, a small letter, full stop, exclamatory, तो sentence तो हमेशा capital letter से शुरू होता है, आपका, A वाला, आपका ये, सही answer होगा, how many types of sentences are there, sentences कितने प्रकार के होते हैं, अभी हमने उपर पढ़ा, four types of sentences, अभी देखे, आपको दिखाती हो, ये देखे, four types of sentences हमने पढ़े न, तो यहाँ पर हम answer लगा देंगे, five का A, four types of sentences, तो आज की आपकी जो कक्षा है, वो बहुत जल्दी समाप्त हो गई, आपके sheet में फिर से एक सुन्दर सी कहानी, comprehension के रूप में, और उन पर based, ये question answers, आपको कहानी पढ़नी है, questions के answers देने हैं, अपनी में से discuss करना है, यदि आपको नहीं आता, और आता है तो अपने दोस्तों के साथ discuss कर लिजे, और इस तरह से आपकी reading skill बहुत अच्छे से बढ़ेगी, और हम सभी को बड़ी खुशी होगी, तो ये थी आपकी आज की class, और अगले गक्षा में फिर से उपस्तित होंगे, तब तक के लिए, बाबाई, टेक कियर,